नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस video में बात करेंगे Magnum Ventures Ltd के share के बारे में, जो कि इस समय तूफानी उड़ान पर है। पिछले पाँच दिनों से लगातार अपर सर्किट चल रहा है। बहुत दिनों बाद ऐसी Magnum ventures में तेज़ी देखी गई है और इसका share इस समय अपने 52 वीक्स हाई से ऊपर चल रहा है। दोस्तों, जैसा कि Magnum वेंचर का बिजनेस ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरिंग है पेपर का, कि जो इनकी रेंजेज हैं, ये इनमें से प्रिंटिंग, राइटिंग पेपर्स और डुप्लेक्स बोर्ड मुख्य रूप से इनकी प्रोडक्ट रेंज की लिस्ट में आते हैं। साथ ही कंपनी का एक दूसरा बिजनेस बहुत ही बढ़िया है, वो है होटल डिवीज़न का। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि Magnum ventures में प्रमोटर्स की क्या होल्डिंग है। दोस्तों, प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बढ़ा करके इस समय अट्ठावन दशमलव तेईस परसेंट मार्च 2023 के क्वार्टर तक कर रखी है, जबकि इससे पहले इनकी होल्डिंग प्रमोटर्स की Magnum ventures में तिरपन दशमलव चौबीस परसेंट थी। इस तरह से पाँच परसेंट प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बढ़ा दी है। साथ ही दूसरी खुशखबरी ये है कि प्रमोटर्स के द्वारा रखे गए गिरवी share लगभग बारह दशमलव इक्यासी परसेंट इन्होंने छुड़ा लिए हैं। इस तरह से अब प्रमोटर्स की जो होल्डिंग प्लेज्ड है, यानी कि गिरवी रखी है, वो केवल सत्तावन परसेंट। इस तरह से प्रमोटर्स लगातार अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं कंपनी में और साथ ही जो गिरवी share रखे थे उनको छुड़ा रहे हैं। इन खबरों के चलते Magnum वेंचर आजकल पूरी तरह से उड़ान पर है। Magnum ventures का share लगातार अपनी ऊंचाइयों को छूता जा रहा है। बहुत से लोग ये सवाल कर रहे थे कि आखिरकार इसमें ऐसी कौन सी विशेषता है जो कि Magnum ventures का share अब ऊंची उड़ान पर जा रहा है। इनमें से मुख्य कारण ये है और इसके साथ ही जो अभी मार्च 2023 क्वार्टर का जो रिजल्ट आना है वो बहुत ही बेहतरीन आने की उम्मीद है, क्योंकि प्रमोटर्स अब पूरी तरह से कंपनी को बढ़ाने में लगे हुए हैं। जब कोई भी प्रमोटर्स कंपनी के प्लेस share छुड़ाएगा और साथ ही अपनी जो share होल्डिंग है वो बढ़ाएगा तो सर्दियाँ वो कंपनी आगे बढ़ेगी। अब हम कुछ Magnum वेंचर शेयर्स के की पॉइंट्स समझ लेते हैं। दोस्तों, इस समय Magnum ventures का पी चल रहा है तीन दशमलव छत्तीस, ई पी एस ग्यारह दशमलव इकतीस और मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो एक सौ बयासी करोड़। और यदि सेक्टरल मार्केट कैप की रैंक की बात करें कि Magnum ventures कहाँ पर आ रहा है तो इसकी रैंक तेईस आ रही है।
पीबी रेशियो माइनस तीन दशमलव अड़तीस, डिविडेंड अभी तक डिक्लेयर नहीं किया है। फेस वैल्यू दस रुपये है और अभी पिछले दिन जो इसकी क्लोजिंग बनी है वो क्लोजिंग आप 12 मई 2023 की बात करेंगे तो अड़तीस रुपये और अड़तीस रुपये में ये इसका 52 वीक्स हाई है, जबकि लो था 52 वीक्स लो की बात करेंगे तो दस रुपये पचास पैसे। इस तरह से लगभग साढ़े तीन गुना तो इस समय इसके price 52 वीक्स लो से बढ़ चुके हैं। और यदि एक वीक की बात करें तो लगभग 27 परसेंट की बढ़ोतरी, एक महीने में लगभग 30 परसेंट की बढ़ोतरी share ने इस समय कमाल कर रखा है Magnum ventures के। और एक साल की बात करेंगे तो 245 परसेंट का शानदार इस समय रिटर्न मिल रहा है। तीन साल की बात करें तो 1307 परसेंट तक Magnum वेंचर शेयर्स में आपको प्रॉफिट हो रहा है। और पाँच साल की बात करें तो तीन सौ बयालीस परसेंट का शानदार इजाफा आप लोगों के सामने दिख रहा है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आखिरकार Magnum ventures का share जो इस समय धड़ाधड़ ऊंचाइयों की ओर जा रहा है तो आखिरकार कहाँ तक जाएगा, कहाँ पर हम इसको सेल करें। तो दोस्तों जैसा कि अभी ये अड़तीस रुपये तक अपने 52 वीक्स हाई पर पहुँच चुका है, तो लोग अभी इस lavel पर लेने में माल घबराएंगे क्योंकि हाई lavel पर है। लेकिन जिनके पास ये शेयर्स पड़े हैं उनको ये सलाह अभी भी है कि इस share को अभी भी आप अपने पास दबा कर रखें, share बेचने की कोशिश ना करें। ये अभी आगे बहुत ही ऊंची ऊंचाई तक जाएगा, ये अपने पिछले लाइफ टाइम हाई को भी क्रॉस कर जाएगा। दोस्तों Magnum Ventures Ltd का पिछला लाइफ टाइम हाई छाछठ रुपये नब्बे तक है, यानी कि तीन सितंबर 2007 को Magnum ventures का हाईएस्ट लाइफ टाइम छाछठ रुपये नब्बे पैसे है और इस समय अड़तीस रुपये आ चुका है और इसमें लगातार अपर सर्किट चल रहे हैं। तो दोस्तों अब इसमें जहाँ पर बिकवाली आएगी वो लाइफ टाइम हाई के आसपास आएगी, यानी कि आप मान लीजिए कि पचपन रुपये से लेकर के पैंसठ रुपये के बीच में ये share एक बार फिर ऊपर नीचे होगा। आप इसमें घबराइएगा नहीं और शेयर्स यदि मिल जाए तो थोड़ा और बटोर सकते हैं, अपना एवरेज बना सकते हैं। लेकिन यदि इस lavel पर हिम्मत ना पड़े तो आप जिनके पास share पड़े हुए हैं वो ना बेचें, क्योंकि इसकी आगे चल कर के जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी है और इसकी जो price जाएगी वो 130 से 140 रुपये तक।
तो इसमें ज़्यादा अब टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से छः महीने या एक साल तक आपको होल्डिंग करनी है और आप देखेंगे कि Magnum ventures का share आपको 120 से 130, 140 तक भी पहुंच सकता है। तो दोस्तों, इस तरह से अभी भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको आगे चल कर के मिलेगा। होल्डिंग यदि है आपके पास तो बचा करके रखें, उसके बाद आप प्रॉफिट बुक करें। दोस्तों, ये video और ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही जानकारी और ये video आपकी समझ में लगा हो कि अच्छी है तो video को लाइक करना ना भूलें, साथ ही share भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।